Hi friends, lesson plan diary channel में आप सभी का स्वागत है। आज हम साइंस का नेक्स्ट लेसन प्लान करेंगे जो कि है लेसन प्लान नंबर ट्वेंटी। ये इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक है जो हम कवर करेंगे। पिछले तीन टॉपिक्स कंप्लीट हो चुके हैं पिछले आ, हमारे तीन वीडियोस में। उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप वहां से लिंक ले सकते हैं। एंड एज वेल मैं अपने पिछले कुछ जो साइंस के इंपॉर्टेंट लेसन प्लान हैं एंड मैथ्स के जो लेसन प्लान्स हैं उनकी भी लिंक डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल करवाती हूँ। तो आप मेरे सारे ही वीडियो में जो उसके पिछले जितने भी टॉपिक्स हैं जो मैंने कवर किए हुए हैं आप उसमें से देख सकते हैं। class 9th का साइंस है, structure of the atom chapter है और उसका टॉपिक है वैलेंसी। डेट चेंज कर सकते हैं और पीरियड चेंज कर सकते हैं, टाइम चेंज मत कीजिएगा। जनरल एम्स हमने फाइव लिखे हैं, क्रिस्प है ये लेसन प्लान। ज़्यादा इस बार मैंने जनरल एम्स नहीं लिखे हैं, आप सेवन भी लिख सकते हैं, पिछले वीडियोस में जाके देख लीजिएगा। टोटल मैंने टेन जनरल एम्स लिखे हैं। स्पेसिफिक एम्स इस तरह से लिखे हुए हैं, फाइव हैं ये भी। देन प्रायर नॉलेज। और अभी इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है, सारे हम इनडायरेक्ट क्वेश्चंस कर रहे हैं चैप्टर से रिलेटेड, क्योंकि तीन हमने तीन क्लासेस इसके पहले की ली हुई हैं, ये लास्ट क्लास है तो बच्चों को काफ़ी सारी चीज़ें अब पता चल गई हैं और जहाँ से नहीं पता है वहीं से प्रॉब्लमेटिक क्वेश्चन होगा। और यहाँ से हम अपना ऑब्जेक्टिव स्टेटमेंट लिखेंगे which is valency from the chapter structure and structure of the atom, and then teaching method, teaching aids. और यहाँ से हमारा जो इम्पॉर्टेंट पॉइंट है प्रेजेंटेशन वो स्टार्ट हो रहा है। वैलेंसी हमें समझाना है तो पूरे थ्रू आउट जो भी प्रेजेंटेशन है वो पूरा वैलेंसी पर ही बेस्ड है। और इस तरह से आप साइड में लिख लेंगे students are listening, students are watching, students are understanding, या आप यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस लिख सकते हैं इनडायरेक्ट और यहाँ पे बच्चे आंसर दे रहे होंगे, आप उस फॉर्मेट में भी लिख सकते हैं, वो भी ठीक रहेगा। एक दो क्वेश्चंस डाल दें तो बच्चों का फोकस बना रहता है टॉपिक में। और ये यहाँ पे प्रेजेंटेशन एंड हो रहा है। एंड then black board work, ये ब्लैक बोर्ड वर्क में हमने ये बताया है बच्चों को। Then revision questions and class work, homework, PDF description में अवेलेबल रहेगी, तो वीडियो को पॉज मत कीजिएगा। बहुत शॉर्ट वीडियो है, दो ढाई मिनट का, जिसमें मैंने पूरा लेसन प्लान कवर कर दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and share my channel. Thank you.